नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। इस वक्त की बड़ी खबर है, भारत ने रांची टेस्ट मैच 202 रन से जीत लिया है। अफ्रीका को टेस्ट सीरीज में 3-0 से मात दी है भारतीय टीम ने। ये बड़ी खबर है इस वक्त की। भारत ने पहले टॉस जीता इस टेस्ट मैच में और चार सौ सत्तानवे रन पर पारी घोषित की। भारत के 9 विकेट आउट हुए थे उस समय, तो अफ्रीका को बल्लेबाजी के लिए बुलाया, लेकिन अफ्रीका की पूरी टीम भारतीय गेंदबाजों के सामने फेल हो गई, तहस नहस हो गई कह सकते हैं। भारत अफ्रीका की पहली पारी एक सौ बासठ रनों पर ढेर हो गई और दूसरी पारी 133 रनों पर ही ढेर हो गई। इस लिहाज से भारत ने इस टेस्ट मैच को 202 रनों से जीत लिया है। भारतीय पारी की अगर बात करें तो RohitSharma ने शानदार 212 रन बनाए थे इस पारी में। रोहित का ये सबसे बेस्ट स्कोर था टेस्ट cricket में। ओपनर के तौर पर रोहित ने पहला दोहरा शतक लगाया, ये एक रिकॉर्ड की बात है। उसके बाद में रहाणे ने भी शानदार शतकीय पारी खेली, 115 रन रहाणे ने बनाए थे। रोहित के साथ शानदार साझेदारी की थी रहाणे ने, तभी भारत इतने बड़े स्कोर को बना पाया। उसके बाद Jadeja ने भी शानदार पारी खेली, इक्यावन रन बनाए थे Jadeja ने तेज। उसके बाद में अगर Umesh यादव की बात करें, छोटी पारी लेकिन तेज पारी, 10 गेंदों पर केवल 31 रन Umesh यादव ने बनाए थे, 5 लंबे लंबे छक्के Umesh यादव ने लगाए थे। बात अगर भारतीय गेंदबाजी की करें तो गेंदबाजों ने शानदार प्रदर्शन किया। बुमराह की गैर मौजूदगी में Shami, Umesh यादव ने शानदार काम किया, टीम को जीत दिलाई। Umesh यादव ने 5 अहम विकेट हासिल किए तो मोहम्मद Shami ने भी 5 विकेट हासिल किए हैं पारी में। Jadeja ने 3 विकेट हासिल किए तो वहीं अपना पहला टेस्ट मैच खेल रहे नदीम, ShahbazNadeem ने भी 4 अहम विकेट हासिल किए हैं और अपने पहले डेब्यू टेस्ट मैच को यादगार बनाया है। आर Ashwin ने 1 विकेट हासिल किया। Ashwin से काफ़ी उम्मीदें थी लेकिन Ashwin 1 विकेट हासिल करने में कामयाब रहे। तो वहीं नदीम की अगर बात करें तो अपना पहला डेब्यू में टेस्ट मैच खेल रहे थे ShahbazNadeem और उन्होंने 4 अहम विकेट हासिल करके अपने पहले टेस्ट मैच को यादगार बनाया है। तो वहीं अगर बात करें Umesh यादव की, Umesh यादव ने ऑलराउंडर प्रदर्शन दिखाया इस टेस्ट मैच में, बल्लेबाजी से भी जौहर दिखाए और अपनी गेंदबाजी से अहम 5 विकेट हासिल की हैं। तो इस सीरीज को भारत ने 3-0 से जीत लिया है। भारत ने मैच 202 रनों से जीता है, एक पारी पारी और 202 रनों से जीता है। दूसरी बात, इस मैच के, इस सीरीज के साथ ही कई रिकॉर्ड्स कोहली के नाम हासिल हो गए हैं। कोहली ने सबसे ज्यादा फॉलोन देने वाले कप्तान बन गए हैं कोहली। भारतीय कप्तानों की अगर बात करें मोहम्मद अजरुद्दीन के बाद, अजरुद्दीन ने 7 बार फॉलोन दूसरी विपक्षी टीम को खिलाया था, तो कोहली 8 बार विपक्षी टीम को फॉलोन खिला चुके हैं, जिसमें से 6 जीत और 2 मैच ड्रॉ रहे हैं। तो कप्तानों की लिस्ट में भी कोहली महान बन गए हैं। धोनी ने 5 बार खिलाया था तो गांगुली ने 4 बार फॉलोन विपक्षी टीम को खिलाया था। तो इसके साथ ही भारत ने ये सीरीज 3-0 से जीत ली है। दीपावली का तोहफा भारतीय टीम को मिला है। इसी के साथ भारत ने सीरीज जीती है। तो आने वाले बांग्लादेश की जब सीरीज होगी, तमाम खबरें लगातार cricket के हम आप तक पहुंचाएंगे। cricket से जुड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। नमस्कार।